हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और मस्त होंगे और खुश होंगे। एक बार फिर आप सभी का आपकी अपनी Khushboo indori चैनल में स्वागत है। फर्स्ट ऑफ ऑल आज है फ्रेंडशिप डे, तो आप सभी को मित्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं, बधाइयां। ईश्वर करे आपका हमारा साथ हमेशा बना रहे और आपके, आपके मित्रों का साथ हमेशा आपके साथ बना रहे। मेरी तरफ से आप सभी को ये एक फ्रेंडशिप बैंड मेरे उन सभी व्यूअर्स के हाथों पर मेरी ओर से, जो मुझे अपना मित्र समझते हैं, कोई मुझे अपनी बड़ी बहन समझते हैं, कोई मुझे भाभी भी बोलता है। व्यूअर्स में से बहुत रिश्ते बना लिए, लेकिन इन सब के ऊपर एक रिश्ता है मित्रता का, फ्रेंडशिप का। तो मेरी ओर से सभी की कलाई पर एक एक फ्रेंडशिप बैंड। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। इसी मित्रता के उपलक्ष्य पर, मित्रता दिवस के उपलक्ष्य पर मुझे चार पंक्तियां याद आ रही हैं और बहुत से व्यूअर्स ऐसा बोलते हैं कि मेरी आवाज अच्छी है। फिलहाल आजकल तो अच्छी नहीं है, गला थोड़ा खराब है। आप ऐसा बोलते हैं, मुझे अच्छा लगता है, स्वाभाविक है, अच्छा तो लगेगा ही। तो मैं आप सभी के लिए और अपने उन सभी मित्रों के लिए जिन्होंने मुझे अब तक अपनी मित्रता में शामिल किए रखा और बचपन से लेके अब तक मेरे जीवन में बहुत सारे दोस्त आए गए, एक भी नहीं, सभी आए हैं। बाकी सारे तो अपनी अपनी जिम्मेदारियों में बंधे हुए हैं, मिलना नहीं हो पाता है, लेकिन जो है कि अब दोस्ती तो है ही, कभी कभार मिल लेते हैं। तो मैं एक गाने की चार पंक्तियां सुना रही हूँ, आप सभी को पता होगा वो गाना, लेकिन मेरे दिल के बहुत करीब है तो मैं सुनाती हूँ। तेरे जैसा यार कहाँ, कहाँ ऐसा याराना, याद करेगी दुनिया, तेरा मेरा अफसाना। मेरी जिंदगी सवारी मुझको गले लगा के, बैठा दिया फलक पे मुझ खाक से उठा के, यारा तेरी यारी को मैंने तो खुदा माना, याद करेगी दुनिया, तेरा मेरा अफसाना, तेरे जैसा यार कहाँ, कहाँ ऐसा याराना। और मैं कहना चाहूंगी दोस्तों कि सलामत रहे दोस्ताना हमारा, बने चाहे दुश्मन जमाना हमारा, सलामत रहे दोस्ताना हमारा। पता कोई पूछे तो कहते हैं हम, पता कोई पूछे तो कहते हैं हम, एक दूजे के दिल में रहते हैं हम। नहीं और कोई ठिकाना हमारा, सलामत रहे दोस्ताना हमारा। इस मित्रता दिवस पर मेरे उन सभी दोस्तों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ जिनसे मेरी मित्रता अभी तक बनी हुई है। उन सब तक मेरा ये मैसेज पहुँचे कि आपकी खुशबू आपको किसी को नहीं भूली है, बस समय थोड़ा कम है, परेशानियाँ, जिम्मेदारियाँ थोड़ी ज़्यादा है इसलिए। और मेरे सभी व्यूवर्स से मेरा साथ इसी मोबाइल के माध्यम से, इसी वीडियोस और ब्लॉग के माध्यम से बना हुआ है। हमारी मित्रता हमेशा सलामत रहे। Thank you.
साथियों, मित्रता निभाने के लिए बच्चे भी कहीं पीछे नहीं हैं तो मेरा बेटा लक्ष्य जो है अपने दोस्तों को मित्रता रूपी एक धागा जो है बांधा जा रहा है, जिसे फ्रेंडशिप बैंड बोलते हैं। आजकल बड़ी धूम है तो उनके जो दोस्त हैं दोनों घर पे आए हैं। फ्रेंडशिप बैंड के साथ ही साथ दो दो टॉफ़ियाँ भी दी जा रही हैं और मित्रता की कस्में वादे करे जा रहे हैं। बच्चों को तो खैर नहीं पता तो बस यही सब इनकी फ्रेंडशिप बैंड बांधी जा रही है। पापा से रात में ही दस पीस मंगवा लिए थे। मेरे इतने मित्र हैं और आ जानी चाहिए इतनी। तो इनके पापा जो है इन्हें साथ में लेके एक पैकेट पूरा दिला के लेके आए हैं। मुझे भी याद आता है अपने बचपन का जो फ्रेंडशिप डे है, मैं हमेशा सबको कुछ ना कुछ गिफ्ट ज़रूर देती थी। मेरे ऐसे व्यवहार में ही शामिल है, नेचर में ही शामिल है कि मैं गिफ्ट ज़रूर देती थी, भले ही चाहे छोटी हो। मैं बहुत दिनों से पैसे जोड़ने लगती थी और अपनी सभी सहेलियों को छोटा छोटा कभी की रिंग है, कभी कुछ गिफ्ट है, कभी कार्ड्स हैं, कभी कुछ हेयर एसेसरीज़ है, ऐसा कुछ हमेशा रहता था कि मैं उन्हें देती ज़रूर थी। बहुत याद आता है वो बचपन। अब हम सभी बहुत दूर हो गए हैं और अपनी जिम्मेदारियों में बन गए हैं। अब लक्ष्य जो है अपने दूसरे दोस्तों को फ्रेंडशिप बैंड बांधने जा रहे हैं। मैं भी उनके साथ आई हूँ उनको लेकर। ये अनुज जो कि मेरे कोचिंग में ही पढ़ता है, तो उनको फ्रेंडशिप बैंड बाँध दिया है और उन्होंने पलट के इनको बाँध दिया है। मैं दौड़ी दौड़ी भागी भागी आई हूँ क्योंकि बारिश बहुत तेज़ आने वाली है, बड़ी बड़ी बूंदें गिरने भी लगी हैं। मैं जल्दी जल्दी कपड़े हटा रही हूँ क्योंकि सुबह धूप निकली थी, थोड़े से कपड़े जो है सूख गए थे। अब लक्ष्य का खाना पीना हो रहा है। आज के खाने में मसाला चावल और रसगुल्ला जो कि रात में इनके पापा लेके आए थे, तो वो इनको दिया गया है। लक्ष्य खाने में बहुत नाटक करते हैं, इतना अच्छा खाना भी इन्हें खाने में बड़ी परेशानी हो रही है। इस समय शाम के साढ़े छः सात बज रहे हैं, बारिश हो ही रही है। तो मैं मेरी फ्रेंड विनीता को हैप्पी फ्रेंडशिप डे बोलने जा रही हूँ। मैं सुबह से वेट कर रही हूँ कि वो आए, लेकिन जब वो नहीं आई तो मैं एक चॉकलेट लेके उनके घर उनसे मिलने जा रही हूँ। उसके बाद आके फिर घर का काम वगैरह भी करना है। इस समय रात के दस बज रहे हैं। लक्ष्य ने मुझे याद दिलाया है कि मम्मा मुझे राखी प्रोजेक्ट जमा करना है। तो बच्चों का जो काम होता है वो माएँ ही करती हैं, पिता तो बस ऑर्डर देते हैं, है ना दोस्तों। बाई चांस ही ऐसे पेरेंट्स में पिता होते होंगे कोई जो आगे बढ़ के बच्चे का ऐसा काम करे। अब उनकी भी जिम्मेदारियाँ बहुत होती हैं, उनका खुद का ही ऑफ़िस रहता है, किसी की शॉप रहती है, पर माओ को ज़रूर इन सब कामों में लगना पड़ता है। तो वही मैं इनका जो है राखी प्रोजेक्ट बना रही हूँ। ये सारा सामान मैं मेरे जालौन से ही लेके आई हूँ। वहाँ पर सारा सामान रखा हुआ था। हम लोग बचपन से सब कुछ करते हैं और हमारे यहाँ कुछ कुछ ऐसी चीज़ें बनती भी थी, होती भी थी कि वहाँ पर ये सारी चीज़ें रखी हुई हैं। बचपन में हमारे यहाँ कई सालों पहले वंदन बार बनाए जाते थे जो कि दरवाजे पर लगाए जाते हैं शादियों में, तो उनका भी बहुत सारा सामान रखा हुआ है। अब वो काम भी बंद हो चुका है। तो मैंने कहा कि मम्मी मैं इसमें से कुछ लेके जाती हूँ। मम्मी बोले जो जो लगे वो ले जाओ, क्यों पैसे मत खरीदने के लिए डालना, जब सामान रखा ही है। तो मैं कुछ कुछ सामान वहाँ से लेके आई थी, टेप वगैरह और ये चमक पन्नी और मोती नग। नेहा ने भी बहुत सारा सामान दे दिया था कि दीदी पैसे मत बिगाड़ना, आप इसमें से ले जाओ। बहनें माएँ बहुत सोचती हैं और मुझे लग, लगेगा भी क्योंकि लक्ष्य को तो अब प्रोजेक्ट बनाने ही बनाने रहते हैं, हर बार कुछ ना कुछ रहता ही है। एक राखी प्रोजेक्ट इनको ड्राइंग की बुक में बना के ले जाना है और एक राखी प्रोजेक्ट वहीं जाके बनाना है, राखी बनानी ही है, तो उसका सामान भी इन्हें देना पड़ेगा। राखी लगभग तैयार हो चुकी है, कैसी बनी है अब लक्ष्य ने तो नहीं बनाई, लक्ष्य की मम्मा ने बनाई है, तो आप बताइएगा कि कैसी बनी है। और साथ ही अब जो है राखी पास ही आने वाली है, तो आपके घर में तैयारियां भी खूब चल रही हैं। मुझे बताइएगा दोस्तों कि राखी आप 11 तारीख को मनाएंगे कि 12 तारीख को। बहुत से लोग ऐसा बोल रहे हैं कि भद्रा नक्षत्र लग रहा है तो राखी जो है 12 को मनानी चाहिए। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि हालांकि मेरे तो भाई यहाँ नहीं हैं, लेकिन लक्ष्य को भी राखी बंधवानी है तो शुभ नक्षत्र में ही बंधवाई जाए, और मुझे मेरे लड्डू गोपाल को भी बांधनी है तो मैं उन्हें अच्छे और शुभ नक्षत्र में ही बांधूँ, ये बहुत ही अच्छा रहेगा। तो मुझे बताइएगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कब राखी बांधनी है और 11 को या 12 को कौन से दिन आप बांधेंगे। और अब मैं अपने ब्लॉग को यही एंड करती हूँ, आप सबसे विदा लेती हूँ। राखी बताइएगा कैसी बनी हुई है। Thank you दोस्तों, बाय बाय। प्लीज़ मेरे ब्लॉग को लाइक करें, शेयर करें और जो नए जुड़े हैं वो सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.